हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने एजुकेशनल चैनल में जिसका नाम है NEW STUDY PLANET। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप भी अच्छे होंगे और आपकी तैयारियां भी अच्छे से चल रही होंगी। आज बात करते हैं भारतीय संविधान के बारे में, भारतीय संविधान के स्रोत के बारे में। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना वक्त गंवाए हुए। दोस्तों, भारतीय संविधान में जो प्रावधान है, जो कानून है, वो अलग-अलग देशों से लिए गए हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ब्रिटेन की। ब्रिटेन से क्या-क्या लिया गया है? ब्रिटेन से लिया गया है संसदीय शासन, विधि निर्माण प्रक्रिया, एकल नागरिकता, संसदीय विशेषाधिकार, मंत्रिमंडल का लोकसभा के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व, औपचारिक प्रधान के रूप में राष्ट्रपति। इतनी चीज़ें ब्रिटेन से ली गई हैं। चलिए अब बात करते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका से क्या-क्या लिया गया है। तो संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है मौलिक अधिकार, न्यायिक पुनरावलोकन, संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, निर्वाचित राष्ट्रपति एवं उस पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति, उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को हटाने की विधि और वित्तीय आपात। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं आयरलैंड की। आयरलैंड से हमारे संविधान में क्या-क्या लिया गया है? तो आयरलैंड से जो लिया गया है नीति निदेशक तत्व, सबसे पहला है, बहुत महत्वपूर्ण है, लगभग हर परीक्षा में पूछा जाता है कि नीति निदेशक तत्व किस देश से लिया गया है। तो आयरलैंड से जो पहला प्रावधान लिया गया है नीति निदेशक तत्व। दूसरा है राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की व्यवस्था, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में साहित्य, कला, विज्ञान तथा समाज सेवा इत्यादि के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त व्यक्तियों का मनोनयन और आपातकालीन उपबंध। ठीक है, अब बात करते हैं सोवियत संघ की। सोवियत संघ जिसका नया नाम है रूस, पुराना नाम सोवियत संघ कहा जाता था। तो सोवियत संघ से क्या लिया गया है? पंचवर्षीय योजनाएं और मौलिक कर्तव्य। बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा कि रूस से यानी सोवियत संघ से मौलिक कर्तव्य और पंचवर्षीय योजनाएं ली गई हैं। दक्षिण अफ्रीका की बात करें तो यहाँ से संविधान संशोधन में प्रक्रिया का प्रावधान लिया गया है। बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से प्रस्तावना की भाषा, समवर्ती सूची का प्रावधान, केंद्र व राज्य के बीच संबंध तथा शक्तियों का विभाजन। अब बात करें जापान की तो जापान से एक ही चीज़ ली गई है, वो है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया।
बात करते हैं जर्मनी की, तो जर्मनी से क्या लिया गया है? जर्मनी से लिया गया है आपातकाल के प्रवर्तन के दौरान राष्ट्रपति को मौलिक अधिकार संबंधी शक्तियाँ। और कनाडा की बात करें तो संघात्मक विशेषताएं और अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास होनी चाहिए, ये विशेषताएं कनाडा से ली गई हैं। तो दोस्तों ये तो था संविधान के स्रोत के बारे में। अब आइए बताते हैं संविधान से संबंधित कुछ रोचक जानकारियाँ। आप जानते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान का जनक कहा जाता है। संविधान तैयार करने में दो साल ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन का वक्त लगा था। नया संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया और उसी दिन भारत एक गणराज्य बन गया। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन 9 दिसंबर 1946 को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में प्रारंभ हुआ। डॉक्टर सच्चिदानंद को इसका सर्वसम्मति से अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। दो दिन बाद यानी 11 दिसंबर 1946 को ही बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सभा का अस्थायी सदस्य, याद रखिएगा सच्चिदानंद को अस्थायी सदस्य मतलब अध्यक्ष बनाया गया था और राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष बना दिया गया। संविधान निर्माण हेतु कई समितियां गठित की गई थी, जिसमें से जो सबसे महत्वपूर्ण थी वो थी प्रारूप समिति। सात सदस्यों वाली प्रारूप समिति की अध्यक्षता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने की थी। भारतीय संविधान में प्रस्तावना प्रस्तावना को संविधान की कुंजी की संज्ञा दी गई है। ये चीज़ें आप याद रखिएगा।
तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। और हाँ, अगर आप हमारे वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।